सितंबर 2016 में पाकिस्तान की अवैक कबजे वाले कश्मीर में अतंक्यों के ठिकाने पर भारती सेना की सर्जिकल स्ट्राइक के 21 महिने बाद सेना की उस बहादूरी का वीडियो सामने आने के बाद राजनिती शुरू हो गई है जिस पर कारगिल शहीद परमबीर चकर विजिता कैप्टन बिकरम बत्ता के पिता जील बत्ता ने कहा कि सर्जिकल स्ट्राइक देश हित में किया गया था और पाकिस्तान को सवक सिखाया जा सके और उस समय की स्थीती को कंट्रोल किया जा सके प्रन्तु ये बात बड़ी दुर बास नीती करण किया जाए जील बत्तरा ने कहा कि जिस तरह के हालात उस वक्त वने हैं पाकिस्तान अपनी हरकतों से विल्कुल बास नहीं आ रहा है इस प्रकार की जो ऑपरेशन या सर्जिकल स्ट्राइक हमें फिर से करनी चाहिए ताकि पाकिस्तान को उसका जबाब दिया जाहिए था ताकि जो हालात इस कारेकाल में रहे हैं ना होते और ये बहुत गलत है इस प्रकार के जो स्टेप लिये जाते हैं सरकार के द्वारा गो देश हित में होते हैं और सभी को इसका समर्थन करना चाहिए बजाए इसके की इसका राजनिती करन किया जाए पाल्डी साइस किया जाए इसको बलकि मैं तो यहां तक मानता हूँ समझता हूँ कि जैसे हालात इस वकत बने हुए हैं और पाकिस्तान अपनी हरकतों से बिल्कुल कतई बाज नहीं आ रहा है तो इस प्रकार के जो आपरेशन्स हैं सर्जिकल स्ट्राइक है ये हमें भरिश में भी करना चाहिए ताकि उसको यहाँ एक लेस्न दिया जा सकें और अपरिस्तियों को सतारा जा सकें सोलगित है और ह्वाया ह definitive मानता हूँ कि इसको बहुत पहले लेना चाहिए था इसकड़ा पहले उठाना चाहिए था यह जो यह वह आइस ब्रेक तिया है पीदिपी के साथ में पिरक रिक हमारे जवान उसमें मरे हैं भूभी नहीं मरने थे शलेले होना तो यही था हुआ इतना था यहीं होना था और पहले कर लिया होता तो शर्ण त्यांट रहे देर द्रोст है बहुत अच्छा है